आर्थिक बंदी अब गरीबी ही नहीं बलकि बदलते समय के साथ मौत का भी सबब बनने लगी है और ऐसा ही एक आर्थिक तंगी शनिवार को आपको बता दी कि एक परिवार की 300 दस्यों की मौत का कारण बन गई अलवर के सदर थानक शेतर के मदनपूरी में एक विवाहिता ने अपने दो मासूमों के साथ फासी का फंदा लगा कर आत्मोहत्या कर ली जानकारी के मुताबिक मृतका सपना के पती ने दो महीने पहले आत्मोहत्या की थी और तभी से सपना अवसाद में थी इस उरान सपना ने अपने दो साल की बेटी खुशी और बेटे नक्ष के साथ आत्मोहत्या कर ली है घटना की सूशना के बाद एडिशनल स्पी चिरंजीलाल मीना, डीस्पी जगमोहन शर्मा सहेत पुलिस प्रशासन मौके पर पहुँचा और तीनों के शवों का पोस्मॉटम करवाया गया फिडाल पुलिस इस पूरे मामले की जाच पर ताल कर रही है प्राइमा पेशी यह पाया गया कि इनके तपी की दो माँ पुरू बैथ हो भी थी, टाइफएट से बिमार थे, माईला सब्समे में भी थी पीड़ी तपक्स भी यहां पर आया हुआ है, उनसे भी हमने लिया कि को आपको सक्सुबा हो तो उनकी तरस से यही था कि ताब आप कारवाई करें